जय हिंद। देखिए 2019 में कश्मीर से धारा 370 हटा दी गई थी, लेकिन उसके बाद लद्दाख के लोगों को ऐसा लगा था कि उनके लिए कुछ नए सुझाव दिए जाएंगे, कुछ नई चीजें जोड़ी जाएंगी। हालांकि वादा किए गए थे लद्दाख के लोगों के साथ कि उनको बहुत सारी सुविधाएं दी जाएंगी, लेकिन आज लद्दाख के लोग विरोध कर रहे हैं। तो हम लोग समझते हैं कि धारा 370 हटने के बाद क्या है 371 और क्या है शेड्यूल 6 जिसकी लद्दाख के लोग मांग कर रहे हैं। देखिए 5 अगस्त 2019 को कश्मीर से 370 हट गया। 370 में कश्मीर को अपना अलग संविधान बनाने का अधिकार देता था और 35 ए जो था वो ये कहता था कि जो रिमेन भारत है, जो शेष भारत है, वहां के लोग कश्मीर में जाके अस्थायी रूप से नहीं रह सकते। ये दोनों धाराएं को हटा दिया गया था जम्मू कश्मीर से। हालांकि उस समय काफी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई थी, इंटरनेट शटडाउन किया गया था जो वक्त के हिसाब से जरूरी था, और अगर ये सब नहीं किया गया रहता तो कश्मीर में उस समय इतनी शांति से ये नहीं हट सकता था। अब जब हटाने के बाद हुआ क्या कि जम्मू कश्मीर का ये एरिया तो जम्मू कश्मीर हो गया और ये पूरा का पूरा एरिया यूनियन टेरिटरी, दोनों यूनियन टेरिटरी हो गए लद्दाख में। अब चीजें कहां से बदलती है, देखिए जम्मू कश्मीर को बजट ज्यादा मिल रहा है और लद्दाख को बजट कम मिल रहा है। इसके अलावे जम्मू कश्मीर में जो भी जॉब है, जम्मू कश्मीर में जॉब ज़्यादा है, इंस्टीट्यूशन ज़्यादा है, मेडिकल स्कूल ज़्यादा है, इंजीनियरिंग कॉलेज ज़्यादा है, लद्दाख में इस सब की मात्रा एकदम ही कम है। इसके अलावे जम्मू कश्मीर की इकोनॉमी ठीक चलती है, वहाँ ड्राई फ्रूट जो होता है पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा ड्राई फ्रूट के मामले में कश्मीर फेमस है। यहाँ पे कश्मीर का सेब, कश्मीर का केसर, ये वॉलनट्स, ये अखरोट, ये सब चीज़ें वहाँ बहुत जाती है, जबकि लद्दाख पूरी तरह से बंजर एरिया है। तो लद्दाख के लोग इसका कह रहे हैं कि भाई आप एक ही हमारे पे भी देखिए यहाँ पर इस चीज़ को गौर करने के लिए। लद्दाख में एक और प्रॉब्लम क्या है, टूरिज्म अगर देखेंगे तो कश्मीर के एरिया में टूरिज्म बहुत बेहतर ढंग से है यहाँ पर, लेकिन अगर वहीं लद्दाख की बात करेंगे तो वहाँ बंजर पहाड़ है, बहुत हार्ड वहाँ पे जाना होता है, सड़कें भी उतनी अच्छी से नहीं है, बर्फ का बहुत मार झेलना पड़ता है, मौसम एकदम खतरनाक हो जाता है लद्दाख के एरिया का। तो लद्दाख के लोगों को लग रहा है कि भाई 370 हटने के बाद हमें क्या मिला, मतलब वहां पे तो एक हो गया कि चलिए उन्हें बजट मिल रहा है। इसके अलावा और भी अगर देखेंगे तो जम्मू कश्मीर में इधर के दिनों में देखेंगे कि गवर्नमेंट बहुत तेजी से इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड कर रही है। अभी T five, T T fifteen से टी फिफ्टीन ये सब करके टनल्स का निर्माण किया गया है, वहाँ पे बहुत बड़े ब्रिजेस का निर्माण किया गया है चिनाब नदी वगैरह पर, रेलवे नेट कनेक्टिविटी को बढ़ाया जा रहा है। लेकिन लद्दाख में ये सब नहीं हो रहा है। तो लद्दाख के लोगों का भी गुस्सा है इस बात को लेकर। और सबसे बड़ा क्या हुआ, जब 2019 में 5 अगस्त 2019 को जब कश्मीर को दो भागों में तोड़ा गया तो कहा गया कि ये भी यूनियन टेरिटरी रहेगा और ये भी यूटी रहेगा, यूनियन टेरिटरी। लेकिन जम्मू कश्मीर के यूनियन टेरिटरी को इन्होंने विधानसभा दे दिया, और विधानसभा देने की वजह से कि जम्मू कश्मीर पर केंद्र सरकार का 100% कंट्रोल नहीं रहेगा, बल्कि बड़े बड़े मुद्दों पर कंट्रोल रहेगा, और मीडियम और छोटे लेवल के लिए जम्मू कश्मीर विधानसभा बना दी गई ताकि यहाँ के लोग चुनेंगे और यहाँ के लोग अधिकारियों पे अपना कंट्रोल रखेंगे, जबकि लद्दाख को यूनियन टेरिटरी में विधानसभा का दर्जा नहीं दिया गया। अब जब विधानसभा का दर्जा नहीं दिया जाएगा तो जम्मू कश्मीर को तो अपने लीडर्स मिलेंगे जो इनकी बातों को विधानसभा तक ले जाएंगे, और विधानसभा एक पावरफुल चीज होती है, यहाँ कोई भी बात बोलेंगे रिकॉर्ड होता है, उस पर जवाब देना होता है क्या प्रोग्रेस हुआ क्या प्रोग्रेस नहीं हुआ। जबकि अगर आप लद्दाख को देखिएगा तो यहाँ यूनियन टेरिटरी नहीं है, तो वहाँ ब्यूरोक्रेसी आ जाएगी। अब ब्यूरोक्रेसी में अधिकारियों का शासन होता है, वो किसी के प्रति जवाबदेह नहीं होते हैं, जनता के प्रति तो जवाबदेह बिल्कुल नहीं होते हैं। आपको याद होगा दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में एक आईएएस अधिकारी को अपना कुत्ता टहलाना था, तो जितने एथलीट प्रैक्टिस कर रहे थे सबको स्टेडियम से खाली करा देते थे। तो ये तो होती है ब्यूरोक्रेसी। तो ब्यूरोक्रेसी में चला गया है ये लद्दाख, और लद्दाख क्या हो जाएगा, एकदम डिक्टेटरशिप टाइप का हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ के लोगों का कहना है कि क्या हो रहा है। और 2019 से जब 370 हट गया तो बहुत सारी कंपनी यहाँ आके, प्राइवेट कंपनी या इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने लगी, टूरिस्ट प्लेस खोलने लगे, बड़े बड़े होटल खोलने लगे, रेस्टोरेंट खोलने लगे। इससे क्या है कि लद्दाख की जो मूल जो स्ट्रक्चर था कि लद्दाख एक नेचर वाला था, वो अपने जीव प्रकृति और पर्यावरण से मेल मिलाप करके रहता था, लद्दाख की ये चीजें खराब होने लगी, जिस वजह से लद्दाख के लोग सड़कों पर उतर गए और लद्दाख को बचाने की मांग करने लगे। और वो लोग का मांग में एक चीज था कि वो लोग शेड्यूल सिक्स में जोड़ने के लिए कह रहे थे, our demand to add Ladakh in schedule six. अब ये शेड्यूल सिक्स क्या है? लद्दाख में इस चीज को एक नेतृत्व प्रदान कर दिए सोनम वांगचुक, जिनके ऊपर थ्री इडियट फिल्म भी बनी है। इन्होंने बहुत कुछ किया है देश के लिए, सेना के लिए इन्होंने <clears throat> सोलर हीटेड टेंट का भी निर्माण किया था। इंटरनेट नहीं पहुंच पा रहा था तो लाईफाई, वाईफाई के जगह लाईफाई से इंटरनेट पहुंचाया था वहां पर। घरों को बनाया था जो हीटेड थे, दिन में समय सूरज की रोशनी और गर्मी को अंदर आने देती थी, रात में उसे बाहर नहीं जाने देते थे। तो इन्होंने भी इस चीज़ का बड़ा नेतृत्व किया, कई बार इन्होंने अनशन किया, कई बार इन्हें हाउस अरेस्ट करने की भी नौबत आ गई। उसके बाद इन्होंने एक बड़े प्रोटेस्ट को अंजाम दिया, जिससे कि सरकार अब फाइनली कुछ विचार कर रही है लद्दाख के लिए। देखिए जिन जगहों पर, जैसे जम्मू कश्मीर पहले तो ऐसे था, अब यहाँ पे जम्मू कश्मीर बना दिया गया, यहाँ दे दिया गया विधानसभा, और जिस जगह पर विधानसभा नहीं दिया गया है तो जनता की बात कौन सुनेगा? अधिकारी जनता का तो चुन के नहीं आते हैं, वो तो यूपीएससी का एग्जाम दे के आते हैं, अब जनता का तो कुछ सुनते ही नहीं है, वो वो सुन जवाबदेह भी नहीं होते। और विधानसभा है तो जनता का नहीं सुनिएगा तो अगले बार वोट डालना पड़ेगा, पांच पांच साल बाद आप हटा दिए जाएंगे। तो इसके लिए बनाया गया था शेड्यूल सिक्स। भारतीय संविधान का शेड्यूल सिक्स जो है ये जनजातीय क्षेत्रों को अपना अलग कानून बनाने का अधिकार देता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, पूरे बड़े लेवल पे नहीं देता है। ये देता है ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, जिला लेवल पर, जिस जिला में ऐसा लगता है कि नहीं यहाँ पर इन्हीं लोगों की स्वायत्तता होनी चाहिए, जैसे आप देखेंगे असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये चार स्टेट हैं। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये चार स्टेट ऐसे हैं जहां पर इन्हें अपनी स्वायत्तता दी जाती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मेघालय में तीन पहाड़ है, गारो, खासी, जयंतिया। तो खासी जनजाति जो है, खासी जनजाति आज भी वहाँ मातृसत्तात्मक है वहाँ पे। तो बहुत सारी जनजातियां हैं जिसमें जैसे हम लोग का समाज पितृसत्तात्मक है, यहाँ पे लोग पिता का नाम बताते हैं, माता का नाम नहीं बताते। कोई पूछेगा किसके लड़के हो तो पिता का नाम बताएगा, लेकिन वहाँ माता का नाम। तो ऐसे अलग अलग जगहों पे कई ऐसे जगह हैं जहाँ पे अभी भी नर कंकाल रखे जाते हैं। अब भारतीय संविधान के हिसाब से अब नर कंकाल खोपड़ी नहीं रख सकते, तो वो जनजातीय क्षेत्र की होगा। तो वहां क्या है, शेड्यूल सिक्स कहता है कि जिस जिले में इस तरह के जनजातीय या बहुत पुराने ट्राइबल्स रहते हैं वहां उन्हें ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल दिया जाए। जबकि देखिए 370 क्या था, पूरे राज्य को ऑटोनॉमी दे देता था, पूरे राज्य को स्वायत्तता दे रहा था। लेकिन आर्टिकल सिक्स उस राज्य के अंदर कुछ खास एरियाज को आ, मतलब अधिकार देता है। तो यही कहना है लद्दाख के लोगों का कि यहाँ बड़ी बड़ी कंपनियां आ जाएंगी और ये पूरी पहाड़, पूरी इकोसिस्टम को नाश देंगे, इसलिए हमें शेड्यूल सिक्स दे दीजिए और शेड्यूल सिक्स में हम डिसाइड करेंगे कि कौन कौन एरिया ऑटोनोमस रहेगा। वो डिसाइड कर देंगे, जो जो हाईली सेंसिटिव जोन है उसको एडीसी में डाल देंगे, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, कि यहाँ कोई आके इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता है। तो जिस जिस जगहों को बचाना चाहते हैं, जैसे बिहार में, जैसे अगर घाट है, बिहार की जितनी नदियां हैं उसके घाट पे छठ की पूजा होती है। पता चला कोई कंपनी आई और घाट को कह दिया कि हम इसको अपने लिए यूज करेंगे, छठ पूजा आप कहीं और करके दीजिए, बवाले हो जाएगा। तो हम लोग भी उसके लिए क्या कहेंगे कि भाई एक काम करो, तुम्हें कंपनी बनाना है तो ये छठ का जो घाट है ना, ये हम लोग के लिए छोड़ दो शेड्यूल सिक्स में, इसमें हम ही लोग का अपना ऑटोनोमस रहेगा। तो शेड्यूल सिक्स जो है ना, 370 बहुत बड़े लेवल पे था, वो पुलिस वगैरह सबका अधिकार दे देता था, जबकि शेड्यूल सिक्स एक लिमिटेड आधार देता है। लेकिन शेड्यूल सिक्स में भी एक खराबी है, ये जनजातीय क्षेत्रों को ही दिया जाता है। अब लद्दाख में क्या है कि कुछ एरिया में तो ट्राइबल्स रहते हैं, जनजातीय क्षेत्र है कुछ एरिया में, लेकिन कुछ ऐसे एरिया हैं जहां जनजातीय न समस्या ना होके समस्या ये है कि इकोलॉजी और पर्यावरण को बचा के रखना है। तो हम लोग के लिए समस्या है कि शेड्यूल सिक्स ज्यादातर जनजातियों को कवर करता है, लेकिन लद्दाख में पर्यावरण को बचाना है, वरना अगर पर्यावरण को छोड़ देंगे तो जोशीमठ में क्या हुआ, उत्तराखंड में तबाही क्या हुआ, ऐसे ही लद्दाख में हो जाएगा। आज तक लद्दाख में इस तरह से तबाही नहीं देखने को मिली क्योंकि वो नेचर के साथ खिलवाड़ नहीं करते हैं। तो शेड्यूल सिक्स के अलावे भी एक रास्ता है, आर्टिकल एक तीन सौ इकहत्तर। देखिए 370 तो जम्मू कश्मीर में पूरी तरह स्वतंत्रता देता था, जबकि 371 कहता है कि किसी भी स्टेट के अंदर अगर आप किसी एरिया को स्पेशली प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, वहीं के लोग वहां का कानून बना सके, वहां के लिए स्पेशल कानून बनाना चाहते हैं, तो 371 के तहत ए बी सी डी ऐसे करके आप जोड़ सकते हैं। बट ये 370 की तरफ पूरे स्टेट को आपके अंडर नहीं कर देगा। कोई स्टेट के अंदर कोई खास चीज को आप रोक सकते हैं। जैसे गुजरात में, गुजरात में कोई एरिया है, जैसे कच्छ का एरिया सेंसिटिव है, तो 371 में डाल देंगे कि हाँ इस कच्छ के एरिया सेंसिटिव एरिया है, यहाँ आप कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। उसी तरह से हालांकि ये चीजें तीन इतना हार्ड नहीं है, बट ये है कि किस खास एरिया को कर सकते हैं। अब इसमें ये रोक टोक नहीं है कि आप जनजातियों के लिए ही करिएगा, आप किसी चीज़ के लिए कर सकते हैं। जैसे 371 में महाराष्ट्र और गुजरात के लिए कुछ एरियाज को स्पेशली किया गया था। 371 ए में ये स्पेशल प्रोविजन दिया गया था नागालैंड के लोगों को कि कुछ खास एरिया में अपने ट्राइबल्स को रह सकते हैं। 371 बी में जो था वो असम में था, 371 सी के मणिपुर में, उसी तरह आंध्र प्रदेश में था, तो ऐसे ऐसे करके था। तो उसी में यहाँ पे 371 बी सी डी ई ऐसे करके है। तो हम लोग बेसिकली इसे जोड़ना चाहेंगे। अब सरकार इस बात का प्लान कर रही है कि लद्दाख को 371 के तहत जो जो मांगे हैं उनकी कि हमारा नेचर डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए, हमारी नदियां दूषित नहीं होना चाहिए, यहाँ इतने फ्लोर से ऊपर बिल्डिंग्स नहीं होनी चाहिए, जब भी बिल्डिंग बनेगी तो कॉटेज शेप में बनेगी, तो वो सब चीज़ों को 371 के तहत जोड़ दिया जाएगा। वो एक अलग कानून ना होके बल्कि वो एक अलग प्रावधान हो जाएगा कि अगर आपको जाना है तो आपको ये, ये चीज़ फॉलो करना पड़ेगा। वो 370 इतना हार्ड नहीं होगा, वो जरूरी होता है किसी भी चीज़ को बचा के रखने के लिए। हम लोगों को भी खड़े रहना होगा लद्दाख के लोगों के साथ, क्योंकि लद्दाख के लोग हैं जो कारगिल में ही सबसे पहले सूचना उन्होंने ही दिया था। वो लद्दाख के लोग हैं, चाइना उनके लाख प्रलोभन दे देता है, वो कभी चाइना की ओर से नहीं जाते हैं, वो भारत के लिए दृढ़ संकल्पित होकर खड़े रहते हैं और हमेशा भारतीय सेना की मदद किए हैं, चाहे वो रास्ता दिखाने में, चाहे उन्हें गुप्त सूचना देने में। तो लद्दाख के लोगों का जो कहना है, तो सरकार इसे 371 में रखने के लिए सोच रही है। और क्या मांग है कि जैसे केंद्र सरकार अपने अधिकारियों को नियुक्ति करने के लिए यूपीएससी के थ्रू एग्जाम लेती है, राज्य सरकार अपने पीसीएस के थ्रू, जैसे बिहार में अगर कोई बड़ा पोस्ट चाहिए एसडीएम डीएसपी ये सब चीजों को, तो बीपीएससी के थ्रू जा सकते हैं। उसी तरह लद्दाख के लोगों के लिए लद्दाख पब्लिक सर्विस कमीशन होना चाहिए, एलपीएससी होना चाहिए, जो लद्दाख के लोगों को वहां पे एडमिनिस्ट्रेशन दे सके। अब पता चला कोई बिहार का है, कोई महाराष्ट्र का है, कोई यहाँ से है, ड्यूटी करने लद्दाख जाएगा, उसको समझ में नहीं आएगा, और अगर वहीं के लोग रहेंगे तो शासन अच्छे से हो सकता है। इसके अलावा जो छोटे कर्मचारी होते हैं, जो मिडिल लेवल के कर्मचारी होते हैं, उनकी भर्ती के लिए एसएससी होती है। अब बिहार के लिए बिहार एसएससी है, यूपी एसएससी है। उसी तरह लद्दाख के लोगों का कहना है कि हम मिडिल लेवल के और लो लेवल के कर्मचारियों के लिए एसएससी हमारा अलग से डिपार्टमेंट हो। इसके अलावा भी लद्दाख के लोगों का कहना है कि भैया लोकसभा में उनका रिप्रेजेंटेशन ही एकदम कम है, एक ही सांसद होता है, कम से कम दो सांसद होने चाहिए लोकसभा में, और राज्यसभा में इनका एक भी नहीं है, तो इनका कहना है राज्यसभा में भी एक आदमी होना चाहिए इनका रिप्रेजेंटेटिव जो इनकी बातों को रख सके। अब सरकार इन्हें 371 में रखने के लिए विचार कर रही है।